चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो घंटे का आइकन है प्लीज़ आप इसे ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NAMRATA BHADAURIAIndian YouTuber और आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूं कि हम तुलसी के पत्ते से रस को कैसे निकालेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। और इससे पहले मैं बोलना चाहूँगी कि अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए मैं यहाँ आपको दिखाती हूँ। ये मैंने यहाँ पे तुलसी के पत्ते लिए हैं और ये तुलसी के पत्ते बिल्कुल फ्रेश ताज़ा पत्ते हैं। आप लोग पहचान पा रहे होंगे, ये तुलसी के पत्ते आपको दिख रहे हैं कैमरे में। मैं आपको अच्छे से दिखा रही हूँ ताकि आप पहचानने में कोई गलती ना करें। तो ये मैंने यहाँ पे तुलसी के पत्ते लिए हैं, तकरीबन यहाँ पे मैंने दस बीस पत्ते ले लिए हैं। अब इनको मैंने अच्छे से पानी से धो लिया है। आप तुलसी के पत्ते को तोड़ के लाएं तो सबसे पहले पानी से दो तीन पानी से धो लें। यहाँ पे मैंने तुलसी के पत्तों को धो लिया है अच्छे से पानी से। आप दो तीन पानी धो लें ताकि इसमें जो कीड़ा वगैरह कुछ होगा वो निकल जाएगा। आप इसको धो करके किसी कपड़े में रख लें या किसी, किसी कपड़े में रख लें तो इसका पानी ख़त्म हो जाएगा। फिर आप इसको इस तरीके से तिपाई, ये रोटी बेलने वाला तिपाई है, ये मैंने लिया है, ये सभी के घर में होता है। तो इसमें आप ये तुलसी के पत्ते को डाल लीजिए और ये बेलन की मदद से, यानी जो बेलन रोटी बेलने वाला बेलन होता है, उससे आप इस तुलसी के पत्तों को पीस लें, यानी कि तुलसी के पत्तों का पेस्ट बना लें इस तरीके से। मैं आपको यहाँ पे दिखाने के लिए एक एक पत्ता लेकर डाल रही हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो इस तरीके से आप तुलसी के पत्तों को एक जगह पर करके ऐसे आप पीसते जाइए तो इसका पेस्ट अच्छे से बन जाएगा। और हमें तुलसी के पत्तों का पेस्ट बारीक बनाना है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने तुलसी के पत्तों का पेस्ट बना लिया है। अब जो तुलसी के पत्तों का पेस्ट जो बेलन में लगा है इसको भी हम ऐसे उंगली की मदद से निकाल लेंगे, इसको पोंछ लेंगे इससे और इसको एक साइड कर देंगे, यानी कि बेलन को एक साइड कर देंगे। अब ये जो पेस्ट बना है इसको हम एक जगह पे एक जगह पे करेंगे, यानी कि तुलसी के पत्ते के पेस्ट को हम एक जगह पे कर लेंगे, पूरा हाथों से एक जगह कर लेंगे। अब आगे हमें क्या करना है, हमें आगे एक बाउल लेना है। हमें एक, यानी दोस्तों बाउल होना चाहिए कांच का। इस तरीके से आप कांच का बाउल ले लें और इस पर एक छन्नी रख लें। छन्नी आपकी चाय वाली छन्नी हो चाय वाली छन्नी आप इस तरीके से रख लें इसमें। अगर छन्नी नहीं है तो आप कॉटन का कपड़ा ले लें, उस पर इसको रख करके आप छान सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको चाय वाली छन्नी से छान के दिखा रही हूँ। चाय की छन्नी रख करके बाउल में और तुलसी की पत्ती का पेस्ट डाल दें और इसको हम एक स्पून की मदद से इसका हम जूस निकालेंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे बाउल लिया है और छन्नी में मैंने यहाँ पे तुलसी की पत्तियों का पेस्ट डाल दिया है और इसको इस प्रोसेस से यानी कि इस चम्मच की मदद से हम दबा दबा के इसका हम जूस निकालेंगे। आप देखिए यहाँ पे बिल्कुल शुद्ध जूस निकल रहा है तुलसी की पत्तियों का, बिल्कुल शुद्ध जूस है, इसमें कोई पानी नहीं है, कोई कुछ नहीं है। और हमने पत्तियों को सुखा लिया था तो इसमें कोई पानी नहीं है। आप इसको इस प्रोसेस से आप इसे निकाल लीजिए तुलसी की पत्तियों का जूस को। तो आप देखिए दोस्तों, यहाँ पे बिल्कुल शुद्ध और ताज़ा तुलसी की पत्तियों का जूस निकल आया है। अब ये जो जो बचा है यानी तुलसी की पत्तियों का ये जो पाउडर बचा है इसमें छन्नी में, इसको आप फेंके नहीं, इसमें थोड़ा सा एलोवेरा जेल मिला के और अपने बालों में यूज कर ले, यानी कि धोने के एक घंटे पहले बालों को लगा ले, बालों में ये पेस्ट लगा ले एलोवेरा जेल मिला करके, और उसके बाद बालों को धो लें तो आप खुद देखेंगे बाल कितने अच्छे हो जाएंगे आपके। तो चलिए इसको हम एक साथ रख देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारा तुलसी के पत्तों का जूस निकल आया है, रस निकल आया है। तो दोस्तों इस तरीके से आप ये तुलसी के पत्तों का रस निकाल करके और आप इसे एक ही दिन यूज करें, ताज़ा ताज़ा यूज करें। जब आपको ज़रूरत हो तब आप इसे ताज़ा ताज़ा यूज कर लें, यानी कि इसको आपको रखना नहीं है। आप रखेंगे तो ये ख़राब सा हो जाएगा और इसके सारे गुण ख़त्म हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप तुलसी का जूस निकाल लें, तुलसी का रस निकाल लें। और दोस्तों ये बहुत ही गुणकारी रस होता है तुलसी का। तुलसी के पत्ते के बारे में सभी लोग जानते हैं। तो ये देखिए आप कितना अच्छा और शुद्ध और ताज़ा जूस तुलसी का रस निकल आया है, तुलसी का जूस निकल आया है। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और मुझे कमेंट करके आप बताइए कि आप किस तरीके के आपको वीडियो चाहिए। तो चलिए दोस्तों, मैं मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।